नमस्कार स्टूडेंट, मैं मिस ज्योति आपका स्वागत करती हूं Gk by Jyoti Ma'am के यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने हरियाणा के पंद्रह डिस्ट्रिक्ट की वीडियो बना दी हैं, अगर आपने वो नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। आज हम चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट के बारे में बिल्कुल डिटेल से जानेंगे, तो ज़्यादा टाइम ना गवाते हुए चलिए अपनी आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो सोनीपत है, सॉरी, जो चरखी दादरी है, चरखी दादरी को जो बनाने की घोषणा है वह 18 सितंबर 2016 को की गई थी और 18 अक्टूबर 2016 को कैबिनेट पर ने इस पर मोहर लगाई थी और 16 नवंबर 2016 को अलग जिला घोषित किया गया था और 1 दिसंबर 2016 को नए जिले के रूप में अस्तित्व में आया था और यह भिवानी से अलग होकर हरियाणा का बाईसवां जिला बना था। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इतनी डेट कैसे याद होएंगी, तो आपको ध्यान रखना है, सिर्फ दो डेट को ध्यान रखना है। Hssc ने एक एग्जाम में 16 नवंबर 2016 को सही मानना है और एक एग्जाम में 1 दिसंबर 2016 को सही मानना है और दोनों ऑप्शन एक साथ नहीं देगी HSSC, तो आपको 16 नवंबर 2016 एवं 1 दिसंबर 2016 ये दो डेट ध्यान रखनी है। और यह भिवानी से अलग होकर हरियाणा का बाईसवां जिला बना है, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वीराज चौहान के बेटे बिलवराज चौहान ने दयाल मुनि के आशीर्वाद से चरखी दादरी को बसाया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम ये देखते हैं कि चरखी दादरी का ओल्ड नेम क्या है, तो चरखी दादरी का ओल्ड नेम है दादुर या फिर दादूपुर। और जो दादुर है ये संस्कृत भाषा का शब्द है और जिसका अर्थ होता है मेंढक, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम यहाँ के अदर नेम के बारे में जानते हैं, तो इसको सीमेंट सिटी ऑफ हरियाणा कहा जाता है। और इसको सीमेंट सिटी ऑफ हरियाणा क्यों कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर सीमेंट फैक्ट्री है। लेकिन एक बात आपको ध्यान रखनी है, यह 2016 में बना था और 2016 भिवानी से अलग होके 2016 से पहले जो सीमेंट फैक्ट्री थी वह भिवानी में आती थी, लेकिन अभी जो सीमेंट फैक्ट्री है वह चरखी दादरी में आ गई है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जो यहाँ का एरिया है वो डिफाइन नहीं किया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जो एरिया वो डिफाइन नहीं है, बट फिर भी बहुत सी जगह आठ सौ अट्ठावन किलोमीटर स्क्वायर इसका एरिया बताया गया है। आगे है यहाँ की पॉपुलेशन है पाँच जीरो दो दो सौ छिहत्तर यहाँ की पॉपुलेशन है, जो जो कि सबसे कम है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे है यहाँ पर कौन कौन से टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स है, जिनके बारे में जानते हैं कि यहाँ पर कौन कौन से टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स है। तो यहाँ पर डेरिंगो नाम का एक ही टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स है और पूरे हरियाणा में टोटल 44 टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स है और ये सभी टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स पक्षियों के नाम पर इनका नाम रखा गया है और यह सभी हरियाणा टूरिज्म डिपार्टमेंट के अंतर्गत आते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। पूरे हरियाणा में टोटल 44 टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स हैं, ठीक है।
अब हम यहाँ की तहसील के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ की तहसील है चरखी दादरी बाढड़ा, ये आपको ध्यान रखना है। और जो दादरी है यह हरियाणा की सबसे बड़ी तहसील है, ध्यान रखना। जो चरखी दादरी है यह हरियाणा की सबसे बड़ी तहसील है, जो कि हरियाणा की फर्स्ट सीमेंट फैक्ट्री है, जो कि 1939 में भिवानी में बनी थी। अब यह दादरी में है और इसे रामकृष्ण डालमिया ने जर्मनी के इंजीनियरों से बनवाया था। ये आपको ध्यान रखना है। HSSC ने ये क्वेश्चन पूछा था कि जो रामकृष्ण डालमिया है उन्होंने जो सीमेंट फैक्ट्री है वो किन से बनवाई थी, किन इंजीनियरों से बनवाई थी, तो वह जर्मनी के इंजीनियर थे। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ये जर्मनी के इंजीनियर थे, इनसे बनवाई थी। और 23 जून 1981 को सीमेंट कॉर्प ऑफ इंडिया ने इसे अपने अधीन कर लिया था। ये भी आपको ध्यान रखना है कि cement of cement corp of India ने इसको अपने अधीन कब कर लिया था, ये 23 जून 1981 को अपने अधीन कर लिया था। ठीक है, आगे है, पुराने समय में यह पठानों के अधीन था दादरी, बाद में यह मुगलों के अधीन रहा तथा फिर बाद में फिर मराठों के अधीन रहा। यही कारण है कि दादरी पुराने समय से विकसित शहर रहा है। मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये कि जो दादरी था वह पुराने समय में पठानों के अधीन था, उसके बाद यह मुगलों के अधीन चला गया, मुगलों के अधीन के बाद फिर यह मराठों के अधीन चला गया और इसी वजह से जो दादरी है वो बहुत ही ज़्यादा विकसित शहर रहा है। ये आपको ध्यान रखना है। आगे है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में यहाँ के लोगों ने बढ़ चढ़ के भाग लिया था, लेकिन यह क्रांति विफल हो गई थी और इसका फलस्वरूप यह हुआ कि अंग्रेजों ने दादरी को जींद रियासत में मिला दिया था। जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी अम्बाला से शुरू हुई थी। यहाँ पर जो दादरी के लोग थे उन्होंने यहाँ के लोगों ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया था और इसी वजह से दादरी को जींद रियासत में मिला दिया गया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय दादरी में बहादुर जंग बहादुर खान जंग के अधीन थी और अंग्रेज बहादुर खान जंग को गिरफ्तार करके लाहौर ले गए थे। फिर कुछ समय बाद यह राजा स्वरूप सिंह के अधीन रही थी। ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति थी उस समय जो दादरी थी वह बहादुर खान जंग के अधीन थी। उसके बाद जो अंग्रेज थे वह बहादुर खान जंग को गिरफ्तार करके लाहौर में ले गए थे और उसके कुछ समय बाद जो राजा स्वरूप सिंह है यह उनके अधीन रहा था। ठीक है, और जो कपूरी की पहाड़ी है जो कि अरावली का श्रृंखला का हिस्सा है, यह दादरी में है। यह मोस्ट इम्पोर्टेंट है और यह HSSC ने एक एग्जाम में पूछी है, इसलिए यह इम्पोर्टेंट भी हो जाती है कि कपूरी की पहाड़ी कहाँ पर है, तो यह दादरी में है और यह अरावली श्रेणी का हिस्सा है। ये भी आपको ध्यान रखना है।
पीर मुबारक शाह की दरगाह दादरी में है। और हरियाणा की फर्स्ट महिला सांसद, जिसको बोलते हैं, सांसद को क्या बोलते हैं हम इंग्लिश में, MP, member of parliament, Chandravati है, ये दादरी से है। और इन्होंने 1977 में भिवानी सीट से बंसीलाल जी को हराया था। ठीक है, हरियाणा के पूर्व सीएम हुकमचंद फोगाट, हुकमचंद ही लिखा मिलता है लेकिन इनका जो सरनेम था वो फोगाट था। ये दादरी से थे और यह 1990 से 91 में सीएम बने थे और ये तीन बार विधायक एमएलए रह चुके हैं। ठीक है, रामकृष्ण गुप्त जो कि पूर्व सांसद हैं, ये समाज सेवी थे, ये दादरी से हैं। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम फोगाट परिवार जो कि फोगाट सिस्टर है उनके बारे में जानते हैं। जो फोगाट परिवार है यह चरखी दादरी के बलाली गांव में से संबंध रखता है। और जो महावीर सिंह फोगाट हैं, जिन्होंने दंगल फिल्म में जिनका किरदार आमिर खान ने निभाया था महावीर सिंह फोगाट का। और ये है बबीता फोगाट, गीता फोगाट, विनेश फोगाट, ये तीन बहनें हैं। और जो गीता फोगाट है ये भारत की पहली महिला कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडलिस्ट है। और जो विनेश फोगाट है इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है और ये वर्ल्ड नंबर वन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है विनेश फोगाट, इनको आपको ध्यान रखना है। इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है और ये वर्ल्ड में नंबर वन है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे है दादरी में रानीला जैन मंदिर है और यहाँ भगवान आदिनाथ की 1400 साल पुरानी मूर्तियाँ हैं। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, रानीला जैन मंदिर कहाँ पर है? यह दादरी में है और यहाँ पर भगवान आदिनाथ की 1400 साल पुरानी मूर्तियाँ मिली हैं। रानीला हनुमान मंदिर दादरी में है। इमलोटा मंदिर दादरी में है। हनुमान का मेला इमलोटा में लगता है, यह भी दादरी में ही लगता है। और दादरी के कलियाना गांव में, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, दादरी के कलियाना गांव में हिलने वाला पत्थर है जिसको हम बोलते हैं डांसिंग स्टोन, और यह येलो कलर का है और यह पूरे वर्ल्ड में तीन ही जगह मिलता है, वो है भारत, भारत के हरियाणा का दादरी गांव यहाँ पर मिलता है, एक अमेरिका में मिलता है और एक ब्राज़ील में मिलता है। इन तीन देशों में मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। HSSC ने ये क्वेश्चन पूछा भी है कि डांसिंग स्टोन कहाँ पर है, तो ये दादरी के कलियाना गांव में है। 12 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे को यहाँ विमान दुर्घटना हुई थी और इस विमान दुर्घटना में जो कजाकिस्तान एयरलाइंस व सोथिया बोइंग थे, ये दो विमान थे और इस दुर्घटना में थ्री फोर नाइन यात्री मारे गए थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब हम यहाँ से कौन-कौन से नेशनल हाईवे गुजरते हैं उनके बारे में जानते हैं। तो जो नेशनल हाईवे है वो वन फोर्टी एट बी एवं नेशनल हाईवे थ्री थ्री फोर बी यहाँ से गुजरते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। और आपको ये भी ध्यान रखना है दादरी एंड रोहतक की सीमा किसी अन्य राज्य से नहीं लगती है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि जो दादरी है एंड रोहतक है वो एक लैंड लॉक्ड जो हरियाणा है वो एक लैंडलॉक्ड राज्य है। इसकी सीमा किसी भी स्थलीय सीमा से नहीं लगती है, ये आपको ध्यान रखना। और जो दादरी एंड रोहतक है इसकी सीमा किसी अन्य राज्य से नहीं लगती है। पहले सिर्फ रोहतक रोहतक था क्योंकि उस टाइम दादरी नहीं बना था भिवानी से अलग होके, लेकिन जब 2016 को दादरी भिवानी से अलग होके बना है तो इसकी सीमा भी किसी अन्य राज्य से नहीं लगती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब हम यहाँ से कौन कौन से राज्यों के साथ यह बॉर्डर बनाता है या कौन कौन से ज़िलों के साथ बनाता है तो वो देखते हैं। जो दादरी है, दादरी की सीमा रोहतक, झज्जर, भिवानी, महेंद्रगढ़ और रेवाड़ी से लगती है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना।